हेलो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे channel cook and blog with Priyanka Sinha में। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ गार्लिक बटर पराठे की रेसिपी और हम इसे बनाएंगे मल्टी लेयर में। आप देख सकते हैं एक एक लच्छे कैसे खुले हुए हैं। बहुत आसान है इसे बनाना और ये बहुत टेस्टी लगता है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा ये रेसिपी। तो चलिए हम बनाते हैं गार्लिक बटर पराठा। तो सबसे पहले हम आटा गूँथ के तैयार कर लेंगे। इसके लिए हम एक बॉल ले लिए हैं यहाँ पे और इसमें हम ले रहे हैं एक कप गेहूं के आटे और एक कप मैदा। आप चाहे तो सिर्फ आटे में बना सकते हैं या सिर्फ मैदे में भी बना सकते हैं, पर हम यहाँ पे दोनों मिक्स करके ले रहे हैं। अब इसमें हम डालेंगे दो चम्मच रिफाइंड ऑयल। तो दो चम्मच हम रिफाइंड ऑयल रख लेते हैं। इसके बाद इसमें हम नमक ऐड कर लेंगे। तो नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा रख लीजिए। अब ये सबको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तो पहले हम ये सब अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसके बाद हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसे गूँध लेंगे आटे को। तो यहाँ पे ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब थोड़ा-थोड़ा सा पानी डाल के हम एक सॉफ्ट सा डो तैयार कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं आटा गूँध लिए हैं हम, पूरा एक कप पानी हमको लग गया है इतना आटा गूँधने में। अच्छे से मसल मसल के हम एक सॉफ्ट सा डो तैयार कर लिए हैं। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा तेल लगा देंगे और इसे ढक के हम रख देंगे पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए। तो आटा को हम ढक के रख देते हैं और तब तक हम गार्लिक बटर बना लेते हैं। इसके लिए हम यहाँ पे थोड़े से लहसुन को छिल के ले लिए हैं और ये छोटा सा कद्दूकस है मेरा, इससे हम इसे कद्दूकस कर लेंगे। पर आप चाहे तो इसे खल में महीन कूच भी सकते हैं। अच्छे से इसे कूट लीजिए, जैसे अदरक कूटने वाला होता है ना, उसमें आप इसे कूट भी सकते हैं। पर हम यहाँ पे पूरे लहसुन को कद्दूकस कर लिए हैं। तो यहाँ पे लहसुन मेरा पूरा हो गया कद्दूकस। अब एक हम बॉल लेंगे और इसमें ये लहसुन को डाल लेंगे। यहाँ पे हम लहसुन थोड़ा ज़्यादा लिए हैं, पर आप अपने पसंद से लहसुन को कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो लहसुन हम इसमें डाल लिए। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच चिल्ली फ्लेक्स। यहाँ तीखा भी आप अपने पसंद से ज़्यादा कम कर लीजिए। और आधे चम्मच हम यहाँ पे ऑरिगेनो डाले हैं, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। और बटर को हम मेल्ट करके यहाँ पे इसमें डाल लिए हैं। ये तीन चम्मच बटर है, इसे हम मेल्ट कर लिए हैं थोड़ा सा। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा धनिया का पत्ता चॉप करके और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गार्लिक बटर हमारा तैयार हो गया है।
और अब हमारा आटा भी सेट हो गया है, तो अब हम पराठा बनाएंगे। तो आटा को पहले थोड़ा सा हम मिक्स कर लेंगे। 30-40 सेकेंड के लिए आप आटा को फिर से मसल लीजिएगा। और अब आप पेड़े काट लीजिए। आपको कितना बड़ा पराठा बनाना है आप अपने पसंद से बड़ा छोटा बना सकते हैं। तो हम यहाँ पे एक पेड़ा काट लिए हैं, इसे हम दोनों हाथों की सहायता से प्लेन कर लेंगे। और यहाँ पे हम थोड़ा सा सूखा मैदा लिए हुए हैं, सूखे मैदे में लपेट के हम इसे बेल लेंगे। जैसे रोटी बेलते हैं ना, पहले तो हमें वैसे ही बेलना है। तो रोटी की तरह हम इसे एक बेल लेंगे पतला। थोड़ा थोड़ा सा सूखा मैदा या आटा आप जो भी लिए हैं वो लगा के एक पतला सा रोटी आप बना लीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा रोटी तैयार हो गया है। अब इसके ऊपर हम गार्लिक बटर लगाएंगे जो बना के रखे हुए हैं। तो थोड़ा सा रखिए और चम्मच से या फिर आप हाथ से, ब्रश से, जैसे भी आपको आसान लगता है वैसे आप इसे लगा लीजिए। पूरे रोटी में लगाना है हमें। तो देख सकते हैं यहाँ पे हम पूरे रोटी में लगा लिए हैं। अब इसके ऊपर हम डालेंगे थोड़ा सा धनिया का पत्ता, चॉप किया हुआ धनिया का पत्ता थोड़ा सा डाल लेंगे और इसे अच्छे से फैला लेंगे। और अब हम इसे फोल्ड करेंगे। तो किनारे से आप देख सकते हैं थोड़ा सा उठाएंगे, फिर आगे ले जाएंगे और आधे को पीछे ले आएंगे। जैसे बचपन में हम लोग पेपर का पंखा बनाते थे ना, सेम वैसे ही इसे हमें बनाना है। थोड़ा सा आगे ले जाएंगे और आधे को पीछे ले आएंगे। सेम आप देख सकते हैं, सेम वैसे ही है जैसे हम लोग बचपन में पंखा बनाए हुए हैं पेपर का। और इसे अच्छे से हम चिपका देंगे। तो आप देख सकते हैं बहुत आसान है। अब एक उंगली को बीच में रखिए और इसे गोल गोल घुमा के किनारे को फिर से बीच में ला के घुसा के इसे हम लॉक कर देंगे। आप देख सकते हैं बहुत आसान है। और अब इसे अच्छे से दबा दीजिए। आप चाहे तो ऐसे बना के रख सकते हैं और जब आपको खाना हो ना तब बेल के सेक लीजिए। तो इसे अच्छे से हम दबा दिए हैं। अब सूखा मैदा थोड़ा सा लगा के इसे हम बेल लेंगे। तो इसे बेलिएगा, थोड़ा सा हल्के हाथ से बेलना है हमें, तभी इसका लेयर अच्छे से खुलेगा। तो हल्के हाथ से आप इसे बेल सकते हैं, जितना पतला आपको रखना है उतना पतला आप कर सकते हैं, पर इसे थोड़ा सा हल्के हाथ से हम इसे बेलेंगे। तो यहाँ पे एक पराठा हमारा तैयार हो गया है। और अगर आपको ये आसान नहीं लग रहा है ना, तो हम आपको एक और तरीका बताते हैं। आसान है वो, इससे थोड़ा सा आसान है, आप चाहे तो ऐसे बना सकते हैं। तो एक पराठा हमारा तैयार हो गया है, हम इसे एक अलग प्लेट में रख लिए हैं। और सेम प्रोसेस से पहले तो हमें रोटी बनाना है, तो एक पेड़ा लिए हैं हम, इसे प्लेन करके बेल लेंगे। पहले रोटी की तरह हम इसे प्लेन बेल लेंगे, जितना आप पतला बेल सकते हैं उतना बेल लीजिए। तो हम यहाँ पे एक रोटी तैयार कर लिए हैं। अब इसके ऊपर हम गार्लिक बटर लगा लेंगे।
अब अच्छे से हम गार्लिक बटर लगा लिए हैं और एक चाकू लेके हम इसे बीच से ऐसे कट कर लेंगे। ये थोड़ा सा आसान है, इसमें भी बहुत अच्छा लेयर बन जाता है। तो थोड़ा सा धनिया का पत्ता हम इसके ऊपर डाल लेंगे और अच्छे से हम इसे फैला लिए। अब ये किनारे से थोड़ा सा उठाइए और इसे राउंड राउंड घुमाते हुए पूरे को लपेट लेंगे। आप देख सकते हैं कितना आसान है। अब इसे दबा दीजिए, फिर एक पेड़ा हमारा तैयार हो गया और फिर इसे हम बेल लेंगे। वैसे ही हल्के हाथ से इसे भी हमें बेलना है। तो ये तरीका थोड़ा सा आसान है, आप चाहे तो ऐसे भी बना सकते हैं। तो दो पराठे हम बेल लिए हैं और चलिए अब हम इसे सेक लेते हैं। तो तवा हमारा गरम था, हम इसमें एक पराठा रख देंगे और ऊपर का हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा तो हम इसे पलट लेंगे। जैसे नॉर्मल पराठे बनाते हैं ना, अब हम वैसे ही सेकना है। अब यहाँ पे आपको घी या तेल जो भी पसंद करते हैं वो लगा के दोनों साइड इसे अच्छे से दबा दबा के सेक लीजिए। बहुत अच्छे से इसका लेयर खुलने लगता है। हम आपको नज़दीक से दिखा रहे हैं, सेकने के टाइम में ही आपको दिख जाएगा इसके सारे लेयर खुल रहे हैं। इसे थोड़ा सा मीडियम गैस पे ही सेकिएगा तभी पराठा क्रिस्पी होगा। तो आप देख सकते हैं इसका लेयर कितने अच्छे से खुल रहा है। इसे दबा दबा के हम अच्छे से सेक लेंगे। तो एक पराठा हमारा बनके तैयार हो गया है, देख सकते हैं आप। सेम प्रोसेस से दूसरे पराठे को भी हम सेक लेंगे। इसमें भी बहुत अच्छा लेयर बन जाता है, दोनों पराठे में अच्छे से लेयर बन जाता है। आपको जो भी तरीका आसान लगे आप उस तरीके से बना सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा पराठा बनके तैयार है, आप देख सकते हैं। आप चाहे तो इसके ऊपर थोड़ा सा गार्लिक बटर फिर से लगा सकते हैं, इससे इसका टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो हम थोड़ा सा गार्लिक बटर और लगा लेते हैं। Garlic Butter Paratha हमारा पूरी तरह से बनके तैयार है, आप देख सकते हैं। ये पराठे आप ऐसे ही खा सकते हैं बिना किसी चटनी, सॉस, अचार के। ये ऐसे ही बहुत टेस्टी लगता है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत आसान रेसिपी है और ये खाने में बहुत टेस्टी होता है। आप एक बार ज़रूर बना के देखिएगा Garlic Butter Paratha. तो अगर मेरा रेसिपी आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास जल्दी पहुंच सके। और वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you. मिलते हैं आपसे फिर नेक्स्ट वीडियो में।